तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यह जानने वाले हैं कि किसी भी मोबाइल फ़ोन में keybord में आप अपनी मनपसंद पिक कैसे लगा सकते हैं। वैसे तो यह बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप इसको सेटिंग में जा कर के इसको कर सकते हैं, बट कुछ मोबाइल फ़ोन में जैसे कि samsung a12 में ऐसा कोई फंक्शन दिया हुआ नहीं है, यानी कि आप सेटिंग में जाकर भी चेक करेंगे तो आपको यहाँ पर सेटिंग के ज़रिए अपने keybord में किसी भी पिक को सेट करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है या फिर किसी भी मोबाइल फ़ोन में अगर आपको सेटिंग्स में जा कर के आपको यहाँ पे कोई प्रोफाइल pic set करने का ऑप्शन शो नहीं कर रहा है, तो then आप इस प्रोसेस को फॉलो करें, तब आप, आप अपने keybord में किसी भी पिक को सेट कर लेंगे। तो दोस्तों बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक गूगल का keybord डाउनलोड करना पड़ेगा। आपको मैं इस keybord का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से चाहे तो इस गूगल के keybord को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ आप चाहे तो प्ले स्टोर में जा कर के इस गूगल के keybord को डाउनलोड कर लीजिए। एंड इसके बाद आपको गूगल के keybord को ओपन करना पड़ेगा। आप उस गूगल के keybord को जब भी इंस्टॉल करेंगे then आपको यहाँ पे कुछ परमिशन मांगी जाएंगी। सो आप यहाँ पे अगर आपसे कोई परमिशन मांगता है तो आप उसको अलाउ कर दीजिए एंड उसके बाद गूगल के keybord को ओपन कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा एनेबल इन सेटिंग। सो आप इसको एनेबल इन सेटिंग कर दीजिए। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जी बोर्ड का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। सो आपको यहाँ पे जी बोर्ड का जो ऑप्शन है यानी कि गूगल का बोर्ड है, यानी गूगल का यह keybord है, सो आपको यहाँ पे इसको ऑन कर देना है राइट साइड में दिए गए ऑप्शन पे क्लिक करके। सो आप इसको ऑन कर दीजिए। सो अब इस गूगल keybord का सेटअप हो चुका है, बट अब आपको इस गूगल keybord को अपने keybord में सेट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी जगह में जा कर के आपको बस keybord को ओपन करना है। आप चाहे तो व्हाट्सएप में भी जा कर के इस keybord को ओपन कर लीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे keybord में सबसे नीचे में कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कुछ डॉट वाला टाइप का एक आइकन दिया गया है। सो आप उस डॉट वाला आइकन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर जी बोर्ड का एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा होगा सबसे ऊपर में, आप इस जी बोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऐड लैंग्वेज करके एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा होगा, आप इस ऐड लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपका जो भी लैंग्वेज जैसे कि इंग्लिश उसको सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। एंड अपने सभी लैंग्वेजेस को इसी तरह आप सेट कर दीजिए। एंड उसके बाद आपको एंड इसके बाद आपका जो गूगल का keybord था वो आपके मोबाइल फ़ोन में सेट हो चुका है। और अब आपको यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। आपको अपने मोबाइल फ़ोन में आप सेटिंग वाले ऑप्शन को ओपन कर लीजिए। एंड सेटिंग वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे लैंग्वेज एंड इनपुट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सो, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में लैंग्वेज एंड इनपुट का ऑप्शन नहीं है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन और देखने को मिल रहा होगा जनरल मैनेजमेंट का। सो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। सो हो सकता है आपके मोबाइल में जो भी ऑप्शन है या फिर लैंग्वेज एंड इनपुट का या फिर जनरल मैनेजमेंट का, आपको जो भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है सिंपली आप उस पर क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन है जी बोर्ड का, यानी कि गूगल बोर्ड, जो कि अभी आपका सेट हो चुका है। सो आप सिंपली इस जी बोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए।
एंड उसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा थीम का। सो आप इस थीम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इस थीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे थीम देखने को मिलेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे थीम्स अवेलेबल है। आप चाहे तो इन सभी थीम्स में से किसी एक थीम को सेलेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ
भी थीम्स के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सो आप यहाँ पे चाहे तो कुछ लैंडस्केप में कुछ थीम्स आप चाहे तो इन इन थीम्स को भी सेलेक्ट करके इसको लगा सकते हैं। और साथ ही साथ और भी थीम्स हैं, इनको भी आप लगा सकते हैं। बट अगर आपको कोई ऐसी पिक लगानी है जो आपकी गैलरी में अवेलेबल है तो then आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा माई थीम का। आपको इस माई थीम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपको जो भी पिक पसंद है उस पिक को आपको सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए मुझे यह पिक पसंद है, सो मैं इस पिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। एंड उसके बाद आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। एंड इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा नेक्स्ट का, सो आप यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, सो आप यहाँ पे सिंपली अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के बाद आपके गूगल के बोर्ड में यह थीम सेट हो चुका है। अब आप चाहे तो व्हाट्सएप को ओपन कर लीजिए या फिर किसी भी ऑप्शन को ओपन करके अपने keybord को ओपन करके आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो भी पिक था, जो भी आपने अभी सेट किया था वो लग चुका है।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी दूसरे वीडियोज़ में।